नहीं लिखा हुआ है। इनको मस्जिद से मोहब्बत ही नहीं है। पांच मरतबा यहाँ पर देखो बोर्ड बदली हुआ पांच का ऑफिस का। ये बार बार क्यों? ये इनकी बिजनेस की जगह है क्या? कभी इन्होंने आज तक पेंट नहीं लगाए मस्जिद में, सारे काम मुसल्ली करते हैं। हाँ, एसी चालू करने के लिए इनको तकलीफ। ये क्या तुम्हारी खुद की मिल्कियत है या आवाम की मिल्कियत है? तुम उनको, हाँ तुम उनको फैसिलिटी दो। आज तक तुमने जामा मस्जिद पे जामा मस्जिद का नाम क्यों नहीं लिखा? ये इस सवाल का एक जवाब दो मेरे को।
गुंबद और मीनार नहीं बनाया,
गुम्बद और मीनार आज तेईस साल में आप मस्जिद कंप्लीट नहीं कर पाए, आपको कोई हक नहीं है यहाँ रहने का। आप छोड़ दो, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो,
इस्तीफा दो,
रिजाइन दो,
इस्तीफा नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
खाली करो।
नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए देखते हैं आज की खास खबर। दोस्तों, हम इस समय खड़े हैं वसई
जामा मस्जिद
पश्चिम के मुसाजी गली की जामा मस्जिद के यहाँ। जामा मस्जिद ट्रस्ट का आप ये बोर्ड देख सकते हो, हमारे पीछे कुछ लोग यहाँ जमा है। आज यहाँ का मुद्दा जो है, हमने इनसे बात की भी, उन्होंने पूरी तरह से कुछ हालात बयान किए। हम इत, इतना ही कहना चाहेंगे कि इनकी कुछ ऐसी मांगे हैं कि यहाँ जो मस्जिद का जो ट्रस्ट है, उस ट्रस्ट से लेकर ये लोग खुश नहीं हैं और ट्रस्ट जो है अपना बराबर से काम नहीं कर रहा है, इनका ये आरोप है। इनका सीधा सीधा आरोप है कि ट्रस्ट में कहीं अनियमितता है और घोटालेबाजी है। तो इस चीज़ को लेकर आज इन्होंने यहाँ पर एक विरोध प्रदर्शन किया है। बल्कि इन्होंने पुलिस स्टेशन में पत्र दिया था और ये एक मोर्चा तक करने वाले थे, लेकिन उस मोर्चे को स्थगित करके यहीं इन्होंने विरोध प्रदर्शन किया है। अभी क्या कुछ कहा इनके लोगों ने वो आप देखिए आगे वीडियो में। और ऐसे मामलों पर क्या कुछ होना चाहिए, क्या करना चाहिए, ये प्रशासन को भी देखकर शांति व्यवस्था बनी रहे, इसके लिए कोशिश करनी चाहिए। अभी के लिए इतना ही। वसई से यूसुफ अली। आपका नाम?
मेरा नाम खालिद शेख है और मैं इधर का समाज सेवक हूँ और इस मस्जिद का मैं मतलब तकरीबन बचपन से यहाँ का मुसल्ली हूँ मैं।
आज क्या विषय है मस्जिद पर आप कुछ बैनर और पोस्टर लेके खड़े हैं, क्या विषय?
विषय तो ये तकरीबन तीस पैंतीस साल से चल रहा है। हमारे जो बड़े लोग ये लड़ रहे हैं कई सालों से, अब ये डाई हमारे हाथ में आ गई और कागज़ पेपर अब दो हज़ार पाँच में तकरीबन इन्होंने एक केस लड़ा था शाहिद शेख और अब्दुल रहमान शेख ने, और वो केस वन साइड आया था और वन साइड आने के बाद भी ट्रस्टी ने रिज़ाइन नहीं दिया। उसके बाद अब ये कहानी हमारे हाथ में ही, अब हमारे बच्चे भुगत रहे, हम भुगत रहे।
इस केस का मेन मुद्दा क्या?
केस का मुद्दा यही है कि ट्रस्ट के जो मामला है गैर वापर किया जा रहा है, इसका मिस यूज़ हो रहा है, किसी को हिसाब नहीं दिया जा रहा है, किसी से बातचीत की नहीं जा रही है। वहाँ पे लिखा गया कि तहरीरी जवाब दिया जाए, लिख कर जवाब दिया जाए। हम लिख कर लेटर देते तो एक्सेप्ट नहीं किया जाता है, लेटर को फेंक दिया जाता है। तकरीबन बीस पच्चीस लेटर दिया गया है, एक भी लेटर का जवाब नहीं मिलता है। और ज़रा कुछ बात करने जाओ तो बोले कोर्ट में आके मिलना, कोर्ट में आए। अरे सुप्रीम कोर्ट है क्या, क्या हाई कोर्ट क्या है ये? अरे मस्जिद है, आपस का मामला है, बैठ बैठ कर बात करो।
और सीधा सीधा आरोप लगा रहे हैं कि मस्जिद की प्रॉपर्टी या मस्जिद की जो भी रकम है उसमें गबन होता है।
हाँ है ना, है ना, हमारा आरोप है, इस पर इंक्वायरी बिठाई जाए।
आप इसका आप मैं क्या हमारे इसके ऑर्डर की कॉपी है दो हज़ार पाँच की कि मिस ऑपरेट किया गया, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया गया, ये है हमारे इस ऑर्डर की कॉपी।
ऑर्डर कॉपी है। प्रूफ है जो पैंतीस साल से जो लग रहा है ना, छोड़ता क्यों नहीं है?
हम चाहते हैं आप आवाम के सामने सीधा सीधा हिसाब रख दो, अगर आप गबन नहीं किए तो हिसाब रख दो।
कितने सालों से हिसाब
कितने दिनों से चल रहा है?
जो चालीस साल से हटता नहीं तो क्यों नहीं हटता है?
तकरीबन बीस पच्चीस साल से, तकरीबन बीस पच्चीस सालों से ये हमारा आरोप है और रहेगा ये आरोप हमारा।
गबन है इसके लिए नहीं हटता है ना। नहीं हटने का वजह क्या है?
ट्रस्टियों को हिसाब नहीं देते।
आप
और यहाँ तक कि जो अभी जो दो हज़ार सोलह के याह्या पटेल यहाँ के ट्रस्टी बने हैं और भी है, उन लोगों को हिसाब नहीं मिल रहा है। और चंदा लेने के लिए चंदा लेने के लिए यहाँ पे जमा किया जाता है और हिसाब मांगो तो बोलते हैं वक्फ बोर्ड से जाके ले लो, तो तुम जाके चंदा भी वक्फ बोर्ड से ले लो ना।
एक मैयत के पीछे पाँच हज़ार चार सौ रुपया लिया जाता है, मगर उसमें भी कोई फैसिलिटी नहीं रहती है। मैयत आने के बाद में आधा आधा घंटा भर के नहीं मिलते हैं। और बहुत से ऐसी तकलीफ़ें है, जैसे बावड़ी साफ़ करना, कब्रिस्तान की वायरिंग का और ये सब करना, साफ़ करना, ये खुद दूसरे से मांग कर करते हैं। मस्जिद के अंदर इतना पैसा होने के बाद में भी आज तीस साल से बावड़ी साफ़ नहीं हुई। बावड़ी के अंदर गटर की बास मार रही है, टाकियों के जो पानी की बना है उसके अंदर सिर्फ कीचड़ निकल रहा है साफ़ करने के बाद में। और इतना होने के बाद में महानगर पालिका की जो लाइटें हैं वो भी महानगर पालिका देती है और ये मीटर लगा के बैठे हैं बिल भरने के लिए कि भाई जब सब महानगर पालिका फैसिलिटी दे रही है। आज दरगाह इन्होंने तोड़ दी, इसके पहले चाहे तीन चार दरगाह तोड़े, अब ये दूसरी दरगाह तोड़ने के इसमें है कि ये तोड़ेंगे। और झूठे झूठे पेपर सामने दे रहे हैं कि ये पेपर है, देखो ये पेपर सामने वाला लिख के दिया, वो वारिस कहाँ है, आज तक नहीं आया। और इसके बाद में जो दूसरा एक मसला है कि कब्रिस्तान के आगे जगह थी, उसके खोटे पेपर इन्होंने बनाए और खोटे पेपर बना के लोगों को, मुसलमान भाइयों को गुमराह करे इन्होंने। आज वो दूसरी की जगह है, आज वो दूसरे की जगह पर इन्होंने दावा की कि हमारी जगह है। इसके
आप आप इतने गंभीर गंभीर आरोप लगा रहे हैं और आपने हवाला दिया कि पूर्व में इसका केस आप कर चुके हैं, तो उसके बाद में आपने प्रशासन से अभी वर्तमान में क्या कहाँ कहाँ गुहार लगाई?
हम हाई कोर्ट तक गए। इसके अंदर एक अनवर शेख हमारे इसमें फिरियादी है, वो तकरीबन दो हज़ार पाँच से केस लड़ रहे हैं और अभी वो हाई कोर्ट में उन्होंने उस ऑर्डर को चैलेंज किया है और हाई कोर्ट में हमारा मामला चल रहा है। और अभी रिसेंटली दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस में सूट नंबर एक सौ बयासी ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस, जिसमें मैं खुद फिरियादी हूँ, लैंड को लेकर, मस्जिद की ज़मीन के सर्वे को लेकर वक्फ बोर्ड में मेरा खुद का केस चालू है। और ऐसे कई केस मस्जिदों के चालू है जिसके अंदर कोई निकाल नहीं निकल रहा है और ये सिर्फ टाइम वेस्ट कर रहे हैं, टाइम एक्सपेंड करते चले रहे हैं।
वक्फ
कानून पे हमको पूरा भरोसा है, कानून के जरिए हमको चलना है, लेकिन अगर आपसे नहीं होता तो आप रिज़ाइन दे दो ना।
वक्फ बोर्ड की क्या भूमिका है?
वक्फ वक्फ बोर्ड तो उसका काम कर रहा है, वक्फ बोर्ड को तो पुरावे चाहिए, हम पुरावे सबमिट कर रहे हैं और लॉ एंड ऑर्डर जैसा चल रहा है वैसे चलते चला आ रहा है। जिस दिन फैसला होगा वो होगा और हमें उम्मीद है कि अच्छा फैसला होगा इंशाल्लाह। और वक्फ बोर्ड के साथ है हम, कायदे कानून के बाहर नहीं है हम, लॉ एंड ऑर्डर को लेकर ही चलेंगे हम और हमारे उस पर उम्मीद भी है कि जो फैसला होगा हम उसको कबूल भी करेंगे।
आपने पुलिस स्टेशन में पत्र दिया था मोर्चे का, तो क्या आपने मोर्चे का आयोजन किया है?
हाँ, मोर्चा हमने दिया था, लेकिन जो वक्त और हालात भारत में चल रहे हैं उसको लेते हुए पुलिस ने हमको कॉपरेट किया, एक सौ दस परसेंट कॉपरेट किया।
पी आई कर, कल्याण राव करपे साहब अभी आकर यहाँ विजिट करके गए और उन्होंने कहा कि आप मोर्चा मत निकालो, मैं खुद आकर आपका वहाँ पर निवेदन ले लेता हूँ। और उन्होंने हमारा निवेदन स्वीकार किया है और उन्होंने कल तकरीबन आधे दिन तक हमारा जवाब दाखिल किया है, जो जो फिरियादी थे, और सामने वाली पार्टी को भी जवाब देने के लिए बुलाया था, लेकिन उनकी डायबिटीज़ बढ़ गई, वो नहीं आ पाए। उन्होंने ऐसा आंसर दिया वहाँ पर।
अंत में क्या मांग?
अंत में हमारी यही मांग है, सबका रिजल्ट एक ही है, रिजाइन
रिजाइन दो, रिजाइन दो।
अगर आप
आप एक मिनट, आपने आपने ना हम एक्सेप्ट करते, चलो ठीक है, आपने बहुत काम किया, आपकी बहुत रिस्पेक्ट है, हम आपको शॉल पहनाते हैं, गुलदस्ता देते हैं, भैया मेहरबानी करके रिजाइन दे दो, ये हमारी डिमांड है।
आपने पैंतीस साल खिदमत की ना, अभी दूसरों को दो, अपने जवान बच्चों को दो, उन लोग करेंगे ना।
ये फिक्स ट्रस्टी है कहाँ पे, मतलब कौन सा ऑर्डर है ये, क्या है, मतलब खुद आप फिक्स पर ट्रस्टी।
उन्होंने पूरा साफ सफाई करा के काम किए तो उनके ऊपर भी चोरी का इल्जाम लगा दिया।
कब्रिस्तान में खुद दरगाह तोड़ते हैं और दूसरे के ऊपर केस डालते हैं, जैसे हम लोग हैं, और केस डालने के बाद में ये बोलते हैं कि कुछ चर्चियों लोगों ने ये सब काम हमारे ऊपर दबाव कर रहे हैं और हमारे ऊपर ये कर रहे हैं, दरगाह ये तोड़े, सब ये करे, इनके लड़के टेंडर ले हुए बनाने के, और उसके बाद में दरगाह तोड़ने के बाद में जब कोई बोलने जाए, पूछने जाए तो उनके ऊपर केस करते और सबको वक्फ में खींचते। वक्फ बोर्ड जो है ये जाने का खर्चा मस्जिद के पैसे से करते, इनका जो पैसा है सब मस्जिद से जाता है, कोई पर्सनली नहीं जाता है, अवाम का पैसा है, अवाम उसका पैसा दे रही है।
आज आज, आज मस्जिद के अंदर आज मस्जिद आज मस्जिद के अंदर तकरीबन एक मीटिंग में हमको बोला गया कि एक हज़ार छह सौ करोड़, सोलह सौ करोड़ की मस्जिद के अंदर प्रॉपर्टी है, इमाम की पगार सोलह हज़ार रुपये, शर्म नहीं आती बोलते हुए आपको? आज बाईस साल से वो इमाम है, तुम उनको पगार नहीं दे सकते,
इमाम के साथ में झगड़ा करने का।
सोलह सौ करोड़ की प्रॉपर्टी किस काम की? कोई कौम के काम ही नहीं आ रही ना हम हॉस्पिटल बना पड़े, ना रिहैब सेंटर बना पा रहे, ना कॉलेज बना पा रहे, सारी चीज़ें लिटिगेशन में। तो आप क्यों कर रहे हो? आप रिजाइन दे दो, खत्म कर दो मैटर, that's it. हमारा यही बोलना है, हमारा कोई वाद विवाद नहीं है, हमको इस मामले के अंदर रिजाइन चाहिए।
That's it. काम है कि ट्रस्ट की प्रॉपर्टी से पैसे आना चाहिए, एकजुट हो गई है, पैसे जा रहे हैं, सब प्रॉपर्टी लिटिगेशन।
मैं जामा मस्जिद का ट्रस्टी हूँ दो हज़ार सोलह से। जामा मस्जिद का कारोबार एकदम चेयरमैन पूरी तरीके से अपनी मनमानी से करते हैं, किसी को कोई पूछते नहीं है ये बात, ना ट्रस्टियों से मशवरा करते हैं। हाल फिलहाल में जो मस्जिद रिपेयरिंग हुई, हम लोग कई सालों से बोल रहे थे कि नसीर भाई हमको चेयरमैन जामा मस्जिद नसीर भाई को बोले कि ये रिपेयरिंग कराओ, लेकिन बहुत ऊपर तक कंप्लेंट जाने के बाद में इन्होंने ये रिपेयरिंग कराए, लेकिन रिपेयरिंग करते वक्त उन्होंने कोई चार कोटेशन हमको नहीं बताया और पूछे नहीं कि भाई ये किसी को देना चाहिए। दो हज़ार बीस से कोई ट्रस्ट की मीटिंग नहीं हुई। ये कुछ पांच ट्रस्टी है, लेकिन नसीर भाई अपनी मनमानी चलाते हैं चेयरमैन साहब।
इसमें कॉन्ट्रैक्टर है अब्दुल सत्तार करके, एक मिनट, अब्दुल सत्तार करके कॉन्ट्रैक्टर है, ईयर टू थाउजेंड से उनका दो लाख छियासठ हज़ार रुपये बाकी है। उन्होंने लेखी तकरार की है, वो कॉपी हमारे पास है। उन्होंने मस्जिद के कॉन्ट्रैक्टर थे, आज दो हज़ार बाईस तक उनको दो लाख छियासठ हज़ार रुपये मिले नहीं है। तो ये कैसे चलेगा? तुम किसी के पैसे रोक दोगे कॉन्ट्रैक्टर के, और तुम कहते हो सोलह सौ करोड़ की प्रॉपर्टी है।
जैसे अभी इन साहब ने ने बताया कि पांच ट्रस्टी है उसमें से एक चेयरमैन जो है वो बाकी की नहीं सुनते हैं, तो आपका मुद्दा क्या है?
यार जी,
पूरी ट्रस्ट को
पूरी ट्रस्ट डिसॉल्व कर दी जाए, नए सिरे से नई डीड के साथ में नए बच्चों को चांस दिया जाए। इनकी डीड के अंदर क्लियर मेंशन है, लाइफ टाइम ट्रस्टी है ये लोग, और लाइफ टाइम ट्रस्टी हमको मानने कबूल नहीं है। यहाँ पर इलेक्शन होना चाहिए, हर पाँच साल में ट्रस्टी चेंज होना चाहिए। किसी के बाप की मिल्कियत नहीं है ये, ये अल्लाह का घर है। यहाँ पे इलेक्शन होना चाहिए और ईमानदारी से हर कोई अपना काम करना चाहिए।
नाइनटीन नाइंटी नाइन से शुरू हुआ है, आज दो हज़ार बाईस चल रहा है, लेकिन आज तक चेयरमैन साहब इसको कंप्लीट नहीं कर पाए। फंडिंग बहुत आती है, हम लोग ज़बान से हिसाब मांगे उनसे, सब ट्रस्टी ने लेखी में हिसाब मांगे, वो हमारे से कोई हिसाब देते नहीं है। खाली साल के आखिर में ऑडिट रिपोर्ट लाते हैं, जो मैं तीन साल से साइन करने के लिए मना कर रहा हूँ कि मत नहीं कर नहीं करूँगा, क्योंकि ऑडिट रिपोर्ट में सब सेटिंग करके लाते हैं वो, और फिर बाद में वो हमारे से दूसरे ट्रस्टियों से साइन करके ले लेते हैं। इमाम की तनख्वाह सत्रह हज़ार रुपये, तेईस साल से इमामत कर रहे। हर ट्रस्टी बोल रहा है कि इमाम की तनख्वाह कम से कम तीस हज़ार रुपये करो, बिल मुकाबिल दूसरे मस्जिदों में पच्चीस से तीस हज़ार है, लेकिन वो नहीं सुनते हैं। हालांकि बैंक बैलेंस है ट्रस्ट के पास, सारी चीज़ें हैं, लेकिन चेयरमैन साहब अपनी मनमानी करते हैं। किस कोई भी काम मस्जिद का काम है, ट्रस्ट का, पांचों ट्रस्टियों को बिठा के मशवरे से करना चाहिए कि भाई ये कोटेशन आए है, किसको काम देना चाहिए। लेकिन चेयरमैन साहब अकेले अब पूरा सत्तर अस्सी हज़ार रुपये का काम एक अशफाक नाम के मिस्त्री को दिए, वो क्या तुम्हारे रिश्ते में लगता है? हालांकि दूसरों का कम कोटेशन देने के लिए तैयार थे लोग, लेकिन इन्होंने कबूल नहीं किए। बोले नहीं मैं काम दे चुका हूँ, आपने काम किसको पूछ के दिए? हमने कब्रिस्तान का भी काम करा है, पूरा ईदगाह तैयार किए, वो सब करने के बाद में उन्होंने हमको सिला क्या दिए? हमारे पे कल एफ I R दाखिल करने गए थे। मैं, ज़हीर भाई और हम लोग ने मिल के उनसे पूछ के कि भाई यहाँ से पे सब ईदगाह की साफ़ सफाई चालू है, साफ बिच्छू होते हैं, हाँ तो उसको साफ़ रखना चाहिए कि ना, आदमी अपना घर साफ़ रखता है। तो हमने ईदगाह साफ़ किए, कुछ स्क्रैप मटेरियल वगैरह निकला, पूछ के उनको हमने स्क्रैप वालों को बेच दिए, बातचीत हुई, सब कुछ हुई, फिर भी आज जाके एफ I R कर रहे हैं मेरे पे कि बाबा इसने बिना पूछे किया। और जब दो हज़ार बीस फरवरी से आज तक मीटिंग नहीं हुई, तो फिर आप ये जामा मस्जिद ट्रस्ट अकेले कैसे चला रहे? और मीटिंग मिनट्स बुक पूरी साल की लिखेंगे और जाके तन्हा तन्हा किसी की दुकान पे, किसी की मकान पे जाके साइन लेते कि बाबा बहुत ज़रूरी है, वक्फ बोर्ड में शामिल करना है। ऐसा करके ट्रस्टी को बेवकूफ़ बना के ये अपना ट्रस्ट चला रहे, अपना कारोबार चला रहे। मैं तो बोलूँगा इनको इतनी भी तो तौफीक नहीं हुई आज तेईस साल में कि जामा मस्जिद पे आप घूम लो, कहीं जामा मस्जिद नहीं लिखा हुआ है। इनको मस्जिद से मोहब्बत ही नहीं है। पांच मरतबा यहाँ पर देखो बोर्ड बदली हुआ पांच का ऑफिस का, ये बार बार क्यों? ये इनकी बिजनेस की जगह है क्या? कभी इन्होंने आज तक पेंट नहीं लगाए मस्जिद में, सारे काम मुसल्ली करते हैं। हाँ, ए सी चालू करने के लिए इनको तकलीफ। ये क्या तुम्हारी खुद की मिल्कियत है या आवाम की मिल्कियत है? तुम उनको, हाँ तुम उनको फैसिलिटी दो। आज तक तुमने जामा मस्जिद पे जामा मस्जिद का नाम क्यों नहीं लिखा? ये इस सवाल का एक जवाब दो मेरे को।
गुंबद और मीनार नहीं बनाया
गुम्बद और मीनार आज तेईस साल में आप मस्जिद कंप्लीट नहीं कर पाए, आपको कोई हक नहीं है यहाँ रहने का। आप छोड़ दो, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो।
इस्तीफा दो,
दो, इस्तीफा।
रिजाइन दो।
हमारे चैनल SaifNewsLive पे अपने व्यापार एवं सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु mobile number seven three eight five nine five two seven eight six अथवा seven seven three eight two six seven seven eight six पर संपर्क करें।